अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बड़ी ही प्यारी रेसिपी और बहुत ही हेल्दी। ये है Masoor Dal Dosa, जो कि बहुत आसानी से बनता है, पाँच मिनट में बन जाएगा और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। ये आप ब्रेकफास्ट में खा सकते हो, ये आप चाय के साथ शाम में भी खा ले सकते हो स्नैक्स के तौर पे। तो चलिए बस बनाना शुरू करते हैं। मसूर दाल तो बहुत जल्दी भीग जाता है। तो एक कप लेंगे मसूर दाल, जो करीब 200 ग्राम होगा। इसको अच्छे से पहले हम वॉश कर लेंगे, एक दो बार धो लेंगे और उसके बाद पानी डाल करके एक से दो मिनट के लिए छोड़ देंगे, आराम से ये भीग जाएगा। जब तक हम कैरेट को छील के छोटा छोटा टुकड़ा में कट कर लेंगे। और ये देखिए मसूर दाल अच्छे से भीग गया है, तो इसमें हमने दो लाल मिर्च डाल दिया है, एक गाजर है जो करीब हंड्रेड ग्राम होगा, चार से पाँच जई लहसुन है, हाफ इंच अदरक का टुकड़ा है, हाफ टी स्पून साबुत ज़ीरा लेना है, हाफ टी स्पून, और इसमें छः से सात आप ले लीजिए फ्रेश करी लीव्स ले लीजिए। इसका बहुत ही फाइन सा पेस्ट बनाना है, थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, ना ज़्यादा गाढ़ा हो और ना ही पतला हो, ऐसा होना चाहिए। ये इतनी मज़ेदार रेसिपी इतना आसानी से बनता है और हेल्दी भी है। और इसमें आप चाहें तो one fourth teaspoon fruit salt यानी इनो डाल दीजिए, इससे थोड़ा जालीदार बनेगा। नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर लें या फिर बेकिंग सोडा एक पिंच डाल दीजिए। एक चम्मच से थोड़ा कम डालना है नमक स्वाद अनुसार, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इतना ही है, बस बनना शुरू हो जाएगा। पाँच मिनट से भी कम टाइम लगता है बनाने में। तवा गरम कर लीजिए, गरम गरम तवे पे बस एक चम्मच डाल के जिस तरह से डोसा बनाते हैं उस तरह से ही धीरे धीरे करके फैला दीजिए। बहुत आसानी से फैल जाएगा। हम चम्मच से ही बनाते हैं, अगर आप करछुल से बनाते हैं तो करछुल से, जैसे आपको अच्छा लगता है उस तरह से आप फैला दीजिए। ऊपर से बारीक कट किया हुआ प्याज, थोड़ा हरी मिर्च, थोड़ा हरा धनिया डाल के हाफ टी स्पून के करीब ऑयल डाल दीजिए ताकि क्रिस्पी और थोड़ा लजीज बने। अगर ऑयल नहीं पसंद है तो आप ऑयल स्किप कर लें, बहुत ही अच्छा बनता है। और इसे ढक दीजिए। ढक करके एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाइएगा ताकि मसूर दाल अच्छे से पक जाए। पकना भी चाहिए, कच्चा नहीं रहे। बहुत ही ठीक है, बहुत आसानी से पक जाता है। तो एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाना, एक मिनट से कम ही टाइम लगता है। आप देख लो इस तरह से कलर गोल्डन हो जाए तो बस छुलनी से धीरे धीरे करके आप इसको आराम से निकाल लीजिए। बहुत आसानी से, जैसे डोसा बनता है वैसे ही, लेकिन बहुत ही अच्छा होता है। ये जो चावल का डोसा बनता है ना, उससे ये बहुत ही अलग इसका टेस्ट आता है, बहुत ही लजीज, बहुत ही क्रिस्पी और खा कर दिल खुश हो जाएगा। ऐसा लगेगा कि डोसा भी है, पकौड़ा भी है और गाजर की हल्की हल्की खुशबू बहुत प्यारी सी लगती है, उससे कलर बहुत प्यारा होता है। अगर आपको गाजर पसंद नहीं है तो आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन गाजर तो बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए है। आपने देखा मैंने इसमें कोई फूड कलर नहीं डाला है, फिर भी बहुत ही खुश रंग होगा। ये आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हो, एक साल से ऊपर के बच्चों को।
दो साल तक के बच्चों को दे सकते हो। हरी मिर्च आप नहीं उसमें डालिए। बहुत ही अच्छा हेल्दी है और कैरेट गया हुआ है जो कि सेहत का ख़जाना है गाजर। तो ये डोसा की रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और ये डोसा आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत आसानी से बनता है। आप ये वीडियो देखने के बाद बस मसूर दाल धोइए, धो के बस भिगाइए और फटाफट गाजर काटिए और बना दीजिए डोसा। इस डोसा को जो है आप हरी चटनी के साथ खा सकते हो, टमाटो केचप के साथ खा सकते हो, दही पुदीना की चटनी हो या फिर नारियल धनिया करी पत्ते की चटनी हो, ये मूंगफली की चटनी हो, जैसे भी खाओ बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। ये बहुत ही हेल्दी मसूर दाल और गाजर का डोसा है, ये ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। बच्चों के लिए, ज़ईफ़ के लिए बना दीजिए। घर में अगर आपके सास ससुर हैं, दादा दादी हैं, नाना नानी हैं, उनके लिए बनाइए, दुआएं लीजिए और हमें भी दुआओं में याद रखिए। खूब सारा अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।